तो आज का जो हमारा वीडियो है भूत ही ज़ादा खास है अब आप सोच रहे होंगे मैं तो ऐसा हर बार कहता हूँ लेकिन एबात सही है क्योंकि हर बारी हमारा वीडियो खास होता तो आज जो हम रियक्ट करेंगे वो आपको मालम है इंजीनियर मुहंम्मद अली मिरजा जी क वीडियो है उस पर हम लिएक करने वाले हैं वीडियो का नाम है क्या नमाज में सिर्फ फर्ज पढ़ लेना ही काफी है इसके बारे में हम जानेंगे आखिर पूरी बात क्या है वो तो इंजिनेर साब बताएंगे और आप अगर इस वीडियो को पहले देख चुके हैं तो हमारे इस चैनल पर एक बहुत बड़ा प्रोग्राम चल रहा है जिसका नाम है सब्सक्राइबर टु मिलियन्स इसका मतलब यह है कि यहां पर हम जानने वाले हैं आपकी ताकत के बारे में इससे पहले मैंने वीडियो एक अप्लोड करा था उसका लिंक आपको डेस्क्रिप् कर चुका है हम सोच रहे हैं क्यों ना हम इस चैनल पर 100 million सब्सक्राइबर कंप्लीट करने की कोशिस करें और यह सिर्फ हो पाएगा आपकी वज़े से अगर आप इसका साथ देंगे शेयर का साथ देंगे वीडियो को हर बार सेयर करेंगे चैनल को सब्सक्राइब करने के लि लेकर आएंगी जिसके जरीए आपकी उत्तेजना और ज्यादा बढ़ जाएगी है ना तो हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको और जानकारी चाहिए तो वाली वीडियो टेस्क्रिप्शन में लिंक है उसे आप देख लीजिए चलिए देखें वीडियो ने हैं मुकीम भी और मुसाफिद भी ये अल्ला तरह ने सहुड़त दी है कि ये औरतों ने नमाज शुरू कर दी इसकी वरे से और जो आपको रखते हैं मताहिए थी अल्ला के फदल से 17 सिर्फ इशा दियां और हमने बताया कि 17 24 गंटे में हैं दो फजर चार जोर चार असर तीम मगरिब और चार इशा बाकी वितर हों या सुन्नत मौकदा हों जतना गुर डाले हैं उतना मीटे हैं हम तो पढ़ते हैं लेकिन ये अबलिगेटरी नहीं है और जिसको ये बात समझना आए न उसके लिए हमारे पास इलमी फकिया मी है फौरण समझाईगी आप ये बत चांद की 13, 14, 15 और दो दो जुमरात और समझार के मुस्लिम शरीफ में आता है अयामे 20 का भी जिकर बुखारी मुस्लिम में है तो अगर चार वीकेंड्स भी बने तो आठ रोजे ये और तीन वो कितने होगे ग्यारा तो ये बताईए कि जितने आशकाने रसूल हैं जो फर्स तो उस्रू नवजान के हैं जब बनको ये बात समझाए है साथ ही भी नवजा के जाओ के आब नमाजों में भी तो आजओ नमाजों में भी फर्स होई है जो आप इमाम के बीचे पек़ते हैं बाकी नफली नमाज है कर लें तो सواब ना करें तो कोई गुना नहीं इ उनके कि अड़ाई फीसद तो आप 20 फीसद दे दिया करें, वो केंगे नहीं, फर्स तो अड़ाई फीसद दिया है, उपर जितना मर्जी निकालने, निकालते कोनी वेसे ला के फ़से वो, उनके कि उपर उल्ला भी निकालने इसके बगार आपकी अड़ाई फीसद भी ही है, तो हम मुनके रोगे, जी हमने कभी नहीं कहा कि बुत राक क्याते से रफ़ेदायन होता था, तो आप सदियों तक ये लाइफ एंजॉय करते रहे हैं, ये वली, और आपने कभी किसी को मेंबर पर आज तक किसी अन्वी ने कह है, कि यार ये जुड़ना बोला करो कि ब बाकी जिद्नी वर्जी कर ले, फिर वो बुखारी मुस्रम में अधीस है ना, एक से आभी आए उनका, मुझे मोटा मोटा दीन बताएं, मैं जो कर सकता हूँ, आपने फर्माया है कि पांचों नमाजों की फर्ज रखते हैं, ठीक है, फर्ज नमाज को काहिम रखो, पांच ठीक है बाँ, और फर्ज जकात दो, और फर्ज रोजे महिने के रमजान के रख लो, हाज उस वक्त फर्ज नहीं हुआ था, इसलिए हाज का जिकर उस अधीस में नहीं मिलता, तो जब वो जाने लगा, तो वो एक लम्मे के लिए रुका, उसे का, यार्सुल्ला मैं ना इसम अधाफा करोगा, ना कम ही करोगा, यानि मुझे फर्ज की बात है, पर फर्ज ही पढ़ूँगा, तो जब वो चला गया, रुक बदल के, पीट करके, आप होते तो उल्टे कदम जाते हैं ना, क्योंकि आपको तो बजारों से उल्टे कदम आप निकलते हैं, तो नबील अस् जिसने किसी जन्नती को देखना, इस शक्स को देखना, आप तो माँ प्रोटेस्ट कर देते हैं, यारस लो सुनते मुगदा कि थे गई हैं, इशाधिस्ताना रुकाता कि थे गई हैं, इनों ने दीन के साथ जो किया है ना, खिलवार, उसका नुकसान यह हुगा है कि लोग नमाद ही छोड़े हैं, एक जल्म किया सुन्नत और नवाफिल पे जोर देकर, और दूसरा नमाज जमा करने की जो फिसिलिटी थी यह चीज़े हुगा, अब दुफातर में, अब मैं प्राइम निस्टर की बात करते हूँ, प्राइम निस्टर आलमोस्ट कम असकम पदरा घं जो के नवाफिल नहीं पढ़ दे, और उसके लिए सुनते मुगदा पढ़ना भी जरूर ही नहीं, बस दो फजर के फर्ज़ पढ़ ले, चार जोर के और चार असर के वो भी जमा कर ले, जो उसको मीटिंग में टाइम मिलते हैं, 10-15 मिरट, उसमें जोर असर कठी पढ़ ले और फिर जब घर वापिस आए, रात को 8 बजे, 10 बजे, 11 बजे, मगरी विशाफ पढ़ ले, उस वो रुज़ाना जमा करें, मैंने बताया है, सही बुखारी में मुझूद है, हजरत है, उमरे फारू कहते हैं, बास उकात मैं अपना जंगी प्लैन नमास की आलत में करता हू सूपर पावर थे, और हर वक्त जो है वो उस वक्त ना आपको पता इंटरनेट था, ना यूट्यूब था, ना वाइलेस सिस्टम था, ना कोई मुबाइल फूम थे, कि हर वक्त कोई एजेंट आपको बात बताएं, वो तो बड़ी देर से खबर आती, तो प्लैनिंग्स में मामला चलते हैं, तो ऐसे लोगों को इसी तरीके से जो लोग दावत और तब्लीग का काम कर रहे हैं, चाहे वो यूट्यूब पे बैठके काम कर रहे हैं, चाहे सीना बसीना दावत कर रहे हैं, फेस्बूक के जरीए कर रहे हैं, वाटसैप के जरीए, उनके लिए ये काम ज नफिल नहीं फर्ज का स्वाब भी उसको मिल आपको मिलेगा जो बुहारी मुस्लिम में अदीस है मौला अली को जब नबी लिस्लाम ने खैबर के मौका पर बेजा तो क्या फरमाया था अली पहले उनको दावत देना तेरी विज़ा से एक बंदा भी अगर चेंज हुआ तो त इतनी effort put की 16 साल लगा है बुहारी लिखने में लेकिसर क्यामत तक करोणों नहीं अर्बों नमाजों के स्वाब उनके नामाय माल में आटोमेटिकली जा रहे हैं ठीक है क्योंकि effort put करके चले गए हैं सदका जारिया जो मुस्लिम श्रीम में अदीस है कि मरने के बाद भी तीन effort put कर गए हैं मुक्तसर सी जिन्दगी के अंदर क्या जिन्दगी यार एक सो चुरानवे हिज्री में पैदा हुए इमाम भुहारी दोसो चपन में फोट हो गए 62 यर्स और ये भी मैं आपको लिउनर इयर्स के इतबार से बता रहा हूँ हमारे जो सॉलर इयर्स हैं इसके को सिर्फ पढ़ने के लिए और समझने के लिए आप तो इशागी सत्रा रखते हैं पर आते हैं ना अलमुता इमाम मालिक खोलें फाते इरान पादसिया के फाते साद इबने विवकास अलमुता इमाम मालिक में गौर्डन चेंस एदीस है पूरी जिन्दगी इशागी इशागी सत्रा रखते हैं पड़वाते हैं साद इबने विवकास वो एक भी जो पढ़ते थे उसूल भरकत के लिए वो भी कोई जरूरी नहीं है चार फर्ज काफी है पूरी जिन्दगी साद इबने विवकास उनसे बड़ा को नेको कार था उनको पता था कि यार फस की ठीक है जिनना घुड़ डालो उतना मीटा है तो हमनों छड़िया इशाद ही इस तारान काता हैं तो ठीक है पुगतो अच्छा ये मैं मुझे कोई मुलवी पर रखके दे के वो खुद इशागी सत्रा रखते पड़ता है और यार तीन मिनिट रह जाते हैं आप इमाम को देख रहे होते हैं उसने शागी पहली चार नहीं पड़ी भी आप पढ़ता होएगा अब एक लो बाज भी के पढ़ता हैं दो भी पढ़ने बड़ी काल आप और खुदाना कास्ता को अहले दीस हुआ तो वो दो भी नहीं पढ़ना गवारा करेगा वो पहले भी गपे मार होते हैं एल अदीसों के इमाम और जैसे एकामद होती जाके मसले में नवाप पढ़ा के फिर गपा मारें और मुबायल लाके बैठ जाने ने ये उनके अंदर पता नहीं किसने बिमारी दाखिल कर दी है कि मुबायलों पर टाइम जाया करते हैं सुनते मौकदा नहीं पढ़ रहे हैं सर कानि के निक राइन ने तानुशाद हिकतामें किस्तार निकाता लिक के देश आप धृट एंटिक एंट ऑ़ खिखते हैं याप सत्रा न बीदीज ना किशा कीतिया इसने पड़नी है हम शुक्रें झाल में नासे नासे च्छूर कर दी मैं करसली को चाता हूर में नमाज के लिए अगर सही वो पढ़े इंसानों की तरह 35-40 मिनट चाहिए पहले भी जाये गास तंजा करना है वुजू करना है चार सुनते पढ़नी है तो चार फर्स पढ़ने हैं फिर बाद ही कमस्कम दो सुनते हैं चार भी साबित हैं तो उसके लिए एक एफट पूट करना मुश्किल क्राम है तेकिन अगर वो कह कर जी डेड़ बड़े जोर है तो एक पच्छिस में वुजू करें डेड़ में पढ़के अन्फियों की मस्जिश में है तो एक 35 भी घर वापिस आ जाजी और अगर एलेदीश की मस्जिश में है तो फिर भी एक 40-42 तक आई जाएगा तो एफर्ट करना मुश्किल हो जाता है तो आप ने देखा किस तरीके से इंजिनेर साहब ने समझा दिया कि नमाज में जो सिर्फ पर्ज अगर पढ़ लेंगे तो उससे भी काम चल सकता है तो मैं आपको बताओं दरसल पूरी तरह से मुझे समझ में नहीं आया क्यों नही दरसल हमने अभी स्टार्टिंग करी है इनकी वीडियो को देखना जब हम इनकी वीडियो को लगाता देखते रहेंगे तो मैं समझ में आयेगा है ना और आप से एक रिक्वेस्ट है अब भी मुझे समझनी की कोश़िस और कोमेंट के जरीए ना जो जो आपको समुन में आया है जो जरूरी बाते हैं जो मतल्ब जानना सब के लिए जरूरिया समझ रहें न जो जानना सब को जरूरिया हैना तो उसे आप लिखकर मुझे पता दिया करें और हाँ आप Oh Oh A good अच्छी बात है लेकिन वीडियो को सेर करना भी बहुत जादा जरूरी है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर देचे हमारा इस चैनल का जो प्रोग्राम है उसे कप्रीट भी तो करना है तो आप हमें नीचे कोमेंट्स करके बताएगा जरूर आज की इस वीडियो को हम यहीं समाक्त करते हैं मिलेंगे एक और नई तब भेटर वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते हैं